हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing विद Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट के साथ में। देखिए, कल जो ग्लोबल मार्केट क्लोज हुई है तो एक अच्छी खासी गिरावट जो है कल की डेट में हमें अमेरिकन बाजार में देखने को मिली है। तो इसका सीधा असर आप लोगों को मंडे के दिन जो है इंडियन स्टॉक मार्केट पे भी देखने को मिल जाएगा। जितना मार्केट गिरता है उतनी ही एक अच्छी अपॉर्चुनिटी निकल के आती है कि जितने भी शेयर्स गिरते हैं अच्छे अच्छे उनमें डिप में बाइंग करने का एक बहुत ही बढ़िया मौका निकल के आता है। क्योंकि देखिए, कहीं कितने भी गिर जाए स्टॉक मार्केट, जाना आखिर में उसको ऊपर ही है, ये तो है नहीं कि वो ख़त्म हो जाएगी, जाएगी ऊपर ही, लेकिन एक अच्छी अपॉर्चुनिटी जरूर निकल के आती है। जब एक अच्छी बड़ी गिरावट हो जाती है स्टॉक मार्केट में तो बहुत बड़े बड़े शेयर्स जो हैं ऑलरेडी करेक्शन में आ जाते हैं और इस वजह से एक अच्छी अपॉर्चुनिटी जो है बड़े शेयर्स के अंदर, अच्छे शेयर्स के अंदर निकल के आ जाती है। बात करूंगा FCS software company की, जो एक सॉफ्टवेयर बेस्ड कंपनी है और जिसके अंदर जो है एक पैनी शेयर तो है ये, लेकिन गिरावट जो है वो लगातार देखने को मिल रही है। बीच में थोड़े बहुत परसेंट के रिटर्न्स भी दिए हैं, तो एक एनालिसिस करके देखेंगे कि क्या FCS software जो है आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न्स दे सकती है या फिर नहीं दे सकती है। जिन लोगों ने ऑलरेडी होल्डिंग्स बना रखी हैं ऊपरी स्तर पर खरीद के, जो लोग नुकसान में हैं तो उन्हें इस टाइम क्या करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप लोगों तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। क्योंकि आप लोगों का एक सब्सक्राइब जो है मुझे और मोटिवेट करता है, ताकि सही स्टॉक्स के बारे में सही टाइम पे सही जानकारी इस चैनल पे मैं आप लोगों को हमेशा देता रहूँ। और आप मेरे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप से अगर जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आप मेरे दोनों ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, अपडेट्स के लिए भी और क्वेरीज के लिए भी। तो FCF software solutions limited का जो लास्ट क्लोजिंग प्राइस है कल का, वो तीन रुपये तीस पैसे है, यानी कि पाँच पैसे की ही बढ़त one point five four percent के साथ में FCF software में हमें कल की डेट में देखने को मिली है। उससे पहले दिन की क्लोजिंग तीन रुपये पच्चीस पैसे पे थी। अगर आप इसका पाँच दिन का चार्ट देखेंगे तो पाँच दिन पहले भी स्टॉक तीन रुपये तीस पैसे पे ही था और आज भी जो है तीन रुपये तीन पैसे पे ही देखने को मिल रहा है। तो पाँच दिन के अंदर कोई खास अच्छे रिटर्न्स नहीं दिए हैं। अगर आप इसका एक महीने का चार्ट देखेंगे तो ऑलमोस्ट साढ़े चौबीस परसेंट तक के positive returns FCF software ने दिए भी हैं। और छः महीने की बात करूं तो ऑलमोस्ट एट परसेंट के आसपास की करेक्शन है। और अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट देखेंगे तो ऑलमोस्ट 2007 में ये कंपनी स्टार्ट हुई थी और उस की गिरावट के और अभी तक की गिरावट की मैं बात करूं तो ऑलमोस्ट 63% तक की करेक्शन हो भी चुकी है। इससे पहले जो देखिए जो स्टॉक का प्राइस लिस्ट हुआ था वो दस रुपए के आसपास था। उसके बाद बीच में गिरावट रही और उसके बाद एक पैनी शेयर तो तब भी था, लेकिन बीच में जो स्टॉक का प्राइस था वो एक रुपए के आसपास पहुंच गया था। और वहां से जो है अब 2022 के अंदर एकदम से जो तेजी दिखाई उसकी वजह से बहुत सारे लोग ट्रैप हुए और बहुत सारे लोगों को अच्छा खासा नुकसान भी FCF software में मिला भी है। वहीं अगर इसका वॉल्यूम देखूं लास्ट क्लोजिंग डे का तो ऑलमोस्ट 54 लाख शेयर्स का वॉल्यूम ट्रेड हुआ और ऑलमोस्ट एक लाख दो हज़ार पाँच सौ चौंसठ शेयर्स अभी भी खरीदार जो है अपने ऑर्डर्स लगा के रखे हुए हैं मार्केट क्लोज के टाइम भी, और छः लाख चौहत्तर हज़ार नौ सौ चौवालीस शेयर्स इस टाइम हमें सेलिंग क्वांटिटी में देखने को मिल रहे हैं। यानी कि बाइंग प्रेशर जो है अभी भी एक लाख का है और ऑलमोस्ट साढ़े छः पौने सात लाख का जो है सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। लेकिन फिर भी पॉजिटिविटी रही है कल की डेट में भी, क्योंकि जहां पे जब मार्केट पॉजिटिव थी तो जब सेलिंग प्रेशर भी ज़्यादा होता है तो स्टॉक थोड़ा बहुत पॉजिटिव यहाँ पे रिटर्न्स दे सकता है। और वही कल की डेट में ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट तक के रिटर्न्स जो हैं एफसीएस सॉफ्टवेयर ने दिए भी हैं। मार्केट कैप बहुत ही कमाल का है, तीन रुपये का शेयर और साढ़े पाँच सौ करोड़ से ऊपर का मार्केट कैप है। बुक वैल्यू पर शेयर दो रुपये तीन पैसे की है। EPS zero zero, sector P twenty eight point six two का है, price to book value one point six three की है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें ठीक ठाक है, लेकिन पी जो है, टीटीएम पी जो है वो ओवरबोट में नहीं है। क्यों, उसकी वजह भी बताऊंगा। आरएसआई लेवल देखें आप, सिक्सटी पॉइंट्स पे अराउंड जो है ट्रेड कर रहा है। बीच में जो तेजी आई ढाई रुपए के आसपास से जो स्टॉक साढ़े तीन रुपए तक गया, इस बीच में अच्छे खासे रिटर्न्स जो है स्टॉक ने दिए भी हैं। तो यहाँ पे सवाल ये आता है कि क्या लॉन्ग टर्म ऐसे स्टॉक्स में बना रहना सेफ रहता है या फिर नहीं रहता है, या फिर जिन लोगों ने नुकसान खाया तो उनको एवरेज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो देखिए, पैनी शेयर्स में अभी फिलहाल की कंडीशन में तो एफसीएस सॉफ्टवेयर के पास कोई भी कॉन्ट्रैक्ट ऐसा नहीं है कि वो बड़ी कंपनी के साथ डीलिंग कर रही है या उनका इंप्रूवमेंट जो है लगातार देखने को मिले। अब आने वाले टाइम में कंपनी का कामकाज कैसा रहता है, कंपनी कैसे फोकस करती है अपने काम को लेकर, कितना एक्सपेंड करती है, ये आने वाला वक्त बताता है कि अभी से तो आने वाले टाइम में देखिए जितने भी स्टॉक्स हैं, कितनी भी बड़ी बड़ी टाटा, अडानी जितने भी हैं, सब पे आप सोचिए कि आने वाले में क्या पता है कि टाटा का जो है एकदम से जो है सारा का सारा दिवालिया हो जाए, किसको पता है कि आने वाले टाइम में अडानी का दिवालिया निकल जाए। तो यहाँ पे सब जो है एक अजम्पशन लेके चलते हैं कि आने वाले टाइम में अभी की कंडीशन को देख के तो यहाँ पे बड़े शेयर्स में तो ये कि भी अभी की कंडीशन को देख के हाँ उनमें अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम रहा है, अच्छे रिटर्न्स दिए हैं और आगे भी देंगे, लेकिन यहाँ पे तो वो चीज़ भी नहीं है ना, क्योंकि एफसीएस सॉफ्टवेयर जो है लगातार एक रुपए के आसपास ही ट्रेड कर रहा था काफी टाइम से। अब यहाँ पे जो ऑपरेटर्स ने गेम खेला, एंट्री ली, क्योंकि क्या होता है कि प्रमोशन जो है बहुत सारे शेयर्स का आप लोगों को देखने को मिल जाता है और जब प्रमोशन होता है तो ऑटोमेटिक आप लोगों का रुझान भी जो है उस स्टॉक की तरफ बढ़ जाता है और फिर जब आप ट्रैप हो जाते हैं तो आपका पैसा वेस्ट हो जाता है। प्राइस परफॉर्मेंस देखें आप, तीन साल की एक हज़ार परसेंट के रिटर्न और एक साल में सिर्फ सौ परसेंट के रिटर्न है, जिसमें से तीन महीने में दस परसेंट और एक महीने में बाईस परसेंट के रिटर्न है। तो यहाँ पे आप खुद अंदाजा लगे कि छह महीने के अंतराल में ऑलमोस्ट बत्तीस परसेंट की करेक्शन, एक साल में सौ परसेंट और तीन महीने पहले किसी ने अगर इन्वेस्टमेंट की थी तो उसको सिर्फ दस परसेंट तक का ही प्रॉफिट यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। अगर आप इसका वॉल्यूम देखें तो लास्ट क्लोजिंग डे का सेवेंटी थ्री लाख का वॉल्यूम है और उससे पहले दिन का वॉल्यूम फिफ्टी थ्री लाख का ही था और उससे आज मतलब लास्ट क्लोजिंग सेट 73 है, उससे पहले दिन का 53 और एक वीक का एवरेज ऑलमोस्ट एक करोड़ के आसपास का हमें इसके अंदर देखने को मिल रहा है। अगर इसके मैं जो प्रमोटर होल्डिंग की बात करूं तो 19.65 जो है प्रमोटर्स की होल्डिंग है और 80.28% जो है पब्लिक की होल्डिंग इस स्टॉक के अंदर हमें देखने को मिल रही है। एफ I D I की बहुत ही कम है और इस क्वार्टर के अंदर ही जो है एकदम से 43% के आसपास की जो होल्डिंग्स थी उनको डिक्रीज करके 19.65% यहाँ पे एफसीएस सॉफ्टवेयर में कर दिया गया। तो यहाँ पे ऑपरेटर्स ने जब स्टॉक को मैनिपुलेट किया, ऊपर लेके गए, तो वो अपना स्टेक बेचा उन्होंने और जैसे ही क्वार्टर के नंबर्स आए वैसे ही क्वार्टर के अंदर प्रमोटर्स की होल्डिंग डिक्रीज होते हुए भी हमें नजर आई है। तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो एक छोटा मोटा रिस्क जो है लेके कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे शेयर्स में लॉन्ग टर्म बल्क में इन्वेस्टमेंट करना बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है। आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और आप मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें।